अब समाचार विस्तार से। बीआरएस प्रमुख और सीएम केसीआर ने महाराष्ट्र पर फोकस किया है। नांदेड़ में एक खुली बैठक पहले ही हो चुकी है और उस राज्य में पार्टी के मामलों की देखरेख के लिए क्षेत्रीय समन्वयक नियुक्तियां किए गए हैं। इसी महीने की 26 तारीख को उन्होंने कंधार लोहा में एक और विशाल जनसभा की तैयारी की है।
महाराष्ट्र के कई नेताओं ने प्रगति भवन में केसीआर से मुलाकात की। ये सभी राकांपा से इस्तीफा देकर बीआरएस में शामिल होने जा रहे हैं। पूर्व विधायक राकांपा किसान प्रकोष्ठ के अध्यक्ष शंकरन्ना धोंगड़े, पूर्व विधायक नागनाथ घिसेवाड़, राकांपा नांदेड़ जिला अध्यक्ष दत्ता पवार, राकांपा युवा विंग के सचिव शिवराज धोंगड़े, नेता शिवदास धर्मपुरीकर, मनोहर पाटिल भोसीकर। केसीआर से मिलने वालों में डॉक्टर सुनील पाटिल, सुभाष व अन्य भी शामिल हैं। कार्यक्रम में अरमूर विधायक जीवन रेड्डी सहित अन्य शामिल हुए।
चिकित्सा उपकरणों पर लगने वाले जीएसटी को कम करने के लिए मंत्री केटीआर ने केंद्र को पत्र लिखा है। पत्र में कहा गया है, अपने उत्पादन के लिए विदेशों पर निर्भर रहने के बजाय घरेलू विनिर्माण को बढ़ावा देने के लिए कदम उठाए जाने चाहिए।
मंत्री केटीआर ने चिकित्सा उपकरणों पर लगने वाले जीएसटी को 12 फीसदी और डायग्नोस्टिक उपकरणों पर 18 फीसदी से घटाकर 5 फीसदी करने के लिए केंद्र को पत्र लिखा है। उन्होंने तेलंगाना समेत भारत में चिकित्सा उपकरण बनाने वाली कंपनियों के विकास में सहयोग देने की अपील की। केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल को लिखे पत्र में केटीआर ने कहा, केंद्र सरकार को उद्योग की समस्याओं पर सकारात्मक कदम उठाने चाहिए। यह माना जाना चाहिए चिकित्सा उपकरण कोई विलासिता की वस्तु नहीं है, लेकिन निदान सभी के स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है। इस साल के पिछले महीने हैदराबाद में आयोजित बायो एशिया की 20वीं वर्षगांठ के सम्मेलन के दौरान चिकित्सा उपकरण बनाने वाली कंपनियों के प्रतिनिधियों के साथ एक विशेष बैठक हुई। इसमें उन्होंने उन समस्याओं का खुलासा किया जिनका वे सामना कर रहे हैं और ऐसे उपाय सुझाए जो चिकित्सा उपकरण उद्योग के विकास के लिए उपयोगी होंगे।
दिल्ली शराब मामले में आज एक और अहम मोड़ आ गया है। मालूम होता है कि इस महीने में प्रवर्तन निदेशालय मनी लॉन्ड्रिंग मामले की जांच कर रहा है। जांच के तहत ईडी ने तेलंगाना एमएलसी और मुख्यमंत्री की बेटी कल्वकुंटला कविता को नोटिस भेजा है।
इसी महीने की 11 तारीख को दिल्ली में ईडी के दफ्तर में अधिकारियों ने एमएलसी कविता से 9 घंटे तक पूछताछ की। फिर इसी महीने की 16 तारीख को दूसरी सुनवाई के लिए नोटिस दिए गए। ईडी के नोटिस के मुताबिक कविता को इसी महीने की 16 तारीख को फिर से सुनवाई के लिए पेश होना है। इसी सिलसिले में एमएलसी कविता की ओर से आज सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर की गई। क्या महिला को ईडी जांच के लिए बुलाया जा सकता है? एक जनहित याचिका दायर की गई। हालांकि यह पता नहीं चल पाया है यह जनहित याचिका किसने दायर की है। इस याचिका की सुनवाई अपने हाथ में लेने वाले सुप्रीम कोर्ट ने अंतरिम राहत देने से इनकार कर दिया है। उन्होंने कहा वे इस महीने की 24 तारीख को पूछताछ करेंगे। हालांकि कानूनी जानकारों का कहना है पूर्व में सोनिया गांधी समेत कई महिलाओं को ईडी दफ्तर बुलाकर अधिकारियों ने पूछताछ की थी।
प्रदेश भर में अंतर परीक्षा शांतिपूर्ण ढंग से जारी रही। आज से शुरू हुई परीक्षाएं 4 अप्रैल तक चलेंगी। इंटर बोर्ड ने इसके लिए पूरे तेलंगाना में एक हजार चार सौ तिहत्तर परीक्षा केंद्र बनाए हैं।
छात्र परीक्षा केंद्रों पर परीक्षा से एक घंटे पहले पहुंचे। इससे परीक्षा केंद्रों पर हंगामे का माहौल है। उन्होंने अपने हॉल टिकट नंबर चेक किए और अंदर चले गए। पूरी जांच के बाद ही उन्हें परीक्षा केंद्र में जाने दिया गया। कुछ जगहों पर निजी संस्थानों के पते उलझे हुए थे और छात्रों को संबंधित केंद्रों तक पहुंचने में दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था। कुछ अन्य स्थानों पर छात्र यातायात की समस्याओं से परेशान रहे। जैसा कि एक मिनट का नियम था, देर से आने वाले छात्र दौड़ पड़े। परीक्षा केंद्रों पर धारा 144 लागू होने के कारण पुलिस ने सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए हैं। कुछ अन्य स्थानों पर अधिकारियों ने सूक्ष्म नियमों के कारण देर से आने वाले कुछ छात्रों को अनुमति नहीं दी। वे मायूस होकर वहां से चले गए।
तेलंगाना राज्य में अतिक्रमण का सिलसिला लगातार जारी है। चाहे वह शमशान हो या तालाब, हर जगह पर अतिक्रमण किया जा रहा है। तालाबों पर भी कब्जा किया जा रहा है। हाल ही में रंगारेड्डी जिला तुर्कयांजल नगर पालिका क्षेत्र के मासब तालाब पर कब्जा कर लिया गया है। स्थानीय लोगों द्वारा संबंधित अधिकारियों से शिकायत करने पर भी कोई फायदा नहीं हो रहा है।
तेलंगाना राज्य में भूमिहीन लोगों की संख्या दिन ब दिन बढ़ती ही जा रही है। उनके प्यास की कोई सीमा नहीं है। तालाबों पर भी कब्जा किया जा रहा है। हाल ही में रंगारेड्डी जिले के तुर्कयांचल नगर पालिका में मसाब तालाब पर कब्जा कर लिया गया था। स्थानीय लोगों द्वारा संबंधित अधिकारियों से शिकायत करने पर भी कोई फायदा नहीं हो रहा है। तेलंगाना राज्य में खाली जगह दिखना काफी है। जाली दस्तावेजों के साथ जमीन पर कब्जा कर लिया जाता है। वह अवैध जमीन हड़पने वाले लोगों की संख्या हजारों में है। हाल ही के दिनों में तालाबों पर अतिक्रमण के कई मामले सामने आए हैं। हाल ही में एक रियल्टर ने रंगारेड्डी जिले के अब्दुल्लापुर मीट मंडल के तुर्क्यांचल नगर पालिका में मसाब तालाब पर कब्जा कर लिया है। उसने रात में टिप्पर से मिट्टी तालाब में डलवा दी और स्थानीय लोग शिकायत कर रहे हैं कि सिंचाई, राजस्व और नगर निगम के अधिकारियों ने इस और ध्यान नहीं दिया है। प्रसिद्ध मसाब तालाब जो तुर्क्यांचल का प्रमुख है, 320 एकड़ क्षेत्र में फैला हुआ है। लेकिन स्थानीय लोगों का कहना है कि इस तालाब से जुड़ी सर्वे संख्या 2005 में करोड़ों रुपए की 12 एकड़ जमीन है। उन्होंने दावा किया है कि पिछले तीन साल से मसाब तालाब में पानी भरा होने के कारण अतिक्रमणकारी एक कदम पीछे हट रहे हैं। बताया जाता है कि पिछले पंद्रह दिनों से एफटीएल क्षेत्र पर कब्जे के तहत रात में समय बड़े पैमाने पर मिट्टी ढप करते थे। मंत्री केटीआर ने कहा है कि इस तालाब में सौंदर्यीकरण का कार्य पूर्व में दो करोड़ रुपए की लागत से शुरू किया गया था। उन्होंने बताया कि उन्होंने तालाब के विकास के लिए धन आवंटित करने का वादा किया है।
कुछ वर्षों के बाद भारी वर्षा से तालाब लबालब हो गया। वहीं तालाब सहित बफर जोन में भी काफी मात्रा में पानी था। उन्होंने बताया कि जलस्तर कम होने का एहसास होने पर उन्होंने तालाब में छह फुट मिट्टी डाल दी। स्थानीय लोगों ने चेतावनी दी है कि सरकारी अधिकारी और जनप्रतिनिधि इस मामले पर ध्यान दें और तालाब की रक्षा करें और जिम्मेदार लोगों को दंडित करें। सिंचाई अधिकारी क्या कर रहे हैं? कब्जाधारी जाने नहीं दे रहे हैं और नागार्जुन सागर रोड से सटी बेशकीमती जमीन हड़पने की फिराक में है। उनके खिलाफ कानून के मुताबिक सख्त कार्रवाई की जानी चाहिए। पूर्व विधायक मलरेड्डी रंगारेड्डी के मसाब तालाब का सीमांकन करने और सीमा पत्थर लगाने को कहा। एक खाली जगह देखने के लिए काफी है। वह अवैध और जमीन हड़पने वाले छिपे हुए हैं। हाल के दिनों में तालाबों पर अतिक्रमण के कई मामले सामने आए हैं, लेकिन हाल ही में एक रियल्टर ने रंगारेड्डी जिले के अब्दुल्लापुर मीट मंडल के तुर्कियांचल नगर पालिका में मसाब तालाब पर कब्जा कर लिया है। उसने रात में टिप्पर से मिट्टी तालाब में डाल दी और स्थानीय लोग शिकायत कर रहे हैं कि सिंचाई राजस्व नगर निगम के अधिकारी ने इस ओर ध्यान नहीं दिया है। एक बहुत ही ऐतिहासिक तालाब के रूप में प्रसिद्ध मसाब तालाब जो तुर्कियांचल का प्रमुख है, तीन सौ बीस एकड़ क्षेत्र में फैला हुआ है। लेकिन स्थानीय लोगों का कहना है कि इस तालाब से जुड़ी सर्वे संख्या दो सौ पाँच में करोड़ रुपए की बारह एकड़ जमीन है। उन्होंने दावा किया है कि पिछले तीन साल से मसाब तालाब में पानी भरा होने के कारण अतिक्रमणकारी कदम पीछे हट रहे हैं। बताया जाता है कि पिछले पंद्रह दिनों से एफ टी एल क्षेत्र पर कब्जे के तहत रात के समय बड़े पैमाने पर मिट्टी ढप करते थे। मंत्री केटीआर ने कहा है कि इस तालाब के सौंदर्यीकरण का कार्य पूर्व में दो करोड़ रुपए की लागत से शुरू किया गया था। उन्होंने बताया कि उन्होंने तालाब के विकास के लिए धन आवंटित करने का वादा किया है। कुछ वर्षों के बाद भारी वर्षा से तालाब लबालब हो गया। वहीं तालाब सहित बफर जोन में भी काफी मात्रा में पानी था। उन्होंने बताया कि जलस्तर कम होने का एहसास होने पर उन्होंने तालाब में छह फुट मिट्टी डाल दी है। स्थानीय लोगों ने चेतावनी दी कि सरकार, सरकारी अधिकारी और जनप्रतिनिधि इस मामले पर ध्यान दें और तालाब की रक्षा कर जिम्मेदार लोग को दंडित करें। सिंचाई अधिकारी क्या कर रहे हैं? कब्जाधारी जाने नहीं दे रहे हैं और नागार्जुन सागर रोड से सटी बेशकीमती जमीन हड़पने की फिराक में है। उनके खिलाफ कानून के मुताबिक सख्त कार्रवाई की जानी चाहिए। पूर्व विधायक मल रेड्डी रंगारेड्डी ने मसाब तालाब का सीमांकन करने और सीमा पत्थर लगाने को कहा।
एमएमआरपीएस संस्थापक अध्यक्ष मंदकृष्णा मादिगा ने हैदराबाद में एक बैठक की। उन्होंने कहा, मौजूदा संसद सत्र में अनुसूचित जाति वर्गीकरण विधेयक पेश किया जाना चाहिए। महाजन सोशलिस्ट पार्टी के तत्वावधान में इस महीने की 27 और 28 तारीख को दिल्ली के जंतर मंतर के पास धरना दिया जाएगा।
मंदा कृष्ण मादिगा ने कहा, एससी वर्गीकरण की वैधता पर भाजपा का रुख स्पष्ट किया जाना चाहिए। वे तय करना चाहते हैं बीजेपी की राष्ट्रीय कमेटी की मंजूरी से वे अपना मुद्दा घोषणा पत्र में रखते हैं या फिर प्रदेश बीजेपी की मंजूरी से। उन्होंने कहा, तीन अप्रैल को वे बीजेपी के तेलुगु राज्य कार्यालयों के सामने एमआरपीएस के नेतृत्व में महाधरना देंगे। उन्होंने चेतावनी दी, चार अप्रैल को हैदराबाद और विजयवाड़ा के शहरों और सड़कों को अवरुद्ध कर दिया जाएगा और तब होने वाले घटनाक्रम के लिए पूरी तरह से भाजपा जिम्मेदार होंगी। उन्होंने कहा, केंद्र सरकार एससी वर्गीकरण को वैध बनाने में विफल रही है। उन्होंने आरोप लगाया, केंद्र सरकार के नेताओं से कई अनुरोध करने के बावजूद वे एससी वर्गीकरण के मुद्दे की अपेक्षा कर रहे हैं।
टीएसपीएससी के पास पुलिस भारी हथियारों से लैस है। आज अग्रिम सुरक्षा व्यवस्था के हिस्से के रूप में बैरिकेड्स लगाए गए हैं। ओयू छात्र संघों के साथ जनसंघों ने घेराबंदी का आह्वान किया है। पेपर लीक की घटना के विरोध में टीएसपीएससी का घेराव किया जाएगा।
टीएसपीएससी के अधिकारी पेपर लीकेज पर एक अहम बैठक कर रहे हैं। बैठक के दौरान विचार किया जा रहा है परीक्षा रद्द करे या ले। मालूम होता है कि नामपल्ली कोर्ट ने पेपर लीक मामले में नौ आरोपियों को चौदह दिन की रिमांड पर भेज दिया है। इसी क्रम में छात्र संघों, जनसंघों व बेरोजगारों ने टीएसपीएससी के समीप विरोध प्रदर्शन का आह्वान किया है। बीते दिन की घटना के बाद सुरक्षा कड़ी कर दी गई है। उन्हें दूसरी तरफ आने से कोई नहीं रोक रहा है। इन घटनाक्रमों से टीएसपीएससी के पास हाई टेंशन है। छात्रों का कहना है, पुलिस चाहे कितनी भी पाबंदियां लगा ले, वे टीएसपीएससी कार्यालय का घेराव करेंगे।
तेलंगाना में सत्ता के लिए काम कर रहे बीजेपी नेताओं में मतभेद उभर कर सामने आने लगा है। हालांकि मतभेद की आग धीरे धीरे सुलग रही है। कविता के खिलाफ बंडी संजय द्वारा दिए गए बयान के बाद यह अचानक मतभेद सामने आया। अब पार्टी के नेता ही प्रदेश अध्यक्ष बंडी संजय की आलोचना करने लगे हैं। ऐसे समय में जब पार्टी नेताओं ने वरिष्ठों को दिल्ली बुलाकर आपसी मतभेद भुलाकर साथ मिलकर काम करने का निर्देश दिया, अब खुद प्रदेश अध्यक्ष को निशाने पर लेना चर्चा का विषय बन गया है।
भाजपा जो कहती है कि वे तेलंगाना में सत्तारूढ़ पार्टी बीआरएस के विकल्प है, इस बात को जन जन तक ले जाने की कोशिश कर रही है। सत्ता पक्ष की विफलताओं को विपक्ष उजागर करने में लगा हुआ है। ऐसे में अचानक से पार्टी में मतभेद खुलकर सामने आ गए। निजामाबाद के सांसद धर्मपुरी अरविंद ने महिला दिवस कर पार्टी के राज्य कार्यालय में आयोजित एक कार्यक्रम में एमएलसी कविता पर बंडी संजय की टिप्पणियों को गलत बताया है।
पार्टी के कार्यकर्ता फुसफुसा रहे कि अरविंद के घोर असंतोष के पीछे कुछ बड़ा कारण है। पहले बड़ी संजय और अरविंद के बीच कोई गलतफहमियां नहीं थी। पार्टी सूत्रों का कहना है कि हाल ही में दोनों के बीच निजामाबाद जिले में एक नेता को पार्टी में शामिल किए जाने के मुद्दे को लेकर दोनों नेताओं के मत के बीच मतभेद उभर कर सामने आया है। भाजपा में शामिल होने के इच्छुक एक नेता को अरविंद के लगातार रोकने की कोशिश कर रही है। चर्चा है कि अरविंद को यह बात रास नहीं आ रही है कि अन्य दलों के नेता जो भाजपा में शामिल होना चाहते हैं वे बंडी संजय के संपर्क में हैं। पार्टी के वरिष्ठ नेता पेराला शेखर राव ने भी बंडी संजय पर निशाना साधा और असंतोष को हवा दी है। अरविंद ने Facebook पर पोस्ट किया कि उनकी टिप्पणी सौ फीसदी जायज है। अरविंद ने कहा कि किशन रेड्डी, लक्ष्मण और अन्य वरिष्ठों को भी इसका विरोध करना चाहिए था। बंडी संजय पर गंभीर आरोप लगाए कि अध्यक्ष में परिपक्वता नहीं है। पराला शेखर राव का अपनी पोस्ट में दीर्घकालीन कार्यालय में अपमान, समन्वय की कमी और व्यक्तिगत आर्थिक स्वार्थ जैसे बिंदुओं को साबित करने को तैयार करने वाला बयान भाजपा में खलबली मचा रहा है। दूसरी ओर कई नेता जो बड़ी संजय अंक का समर्थन कर रहे हैं। विजय शांति ने कहा कि अगर कोई भाजपा नेता पार्टी की बैठकों में अध्यक्ष की टिप्पणी पर प्रतिक्रिया देता है तो यह आंतरिक मामला है। उन्होंने कहा कि अगर संजय को अपने शब्द वापस लेने पड़े तो केसीआर, उनके परिवार और कई बीआरएस नेताओं को कई बार वापस लेना होगा। विधायक राजा सिंह ने संजय पर अरविंद की टिप्पणी की निंदा की है। इस बारे में बात करें, कहा जाता है कि संजय जानते हैं कि क्या नहीं करना है। राजा सिंह ने कहा है कि मीडिया का सामने आकर अरविंद की टिप्पणी करना गलत है। बंडी संजय और विधायक ईटेला राजेंद्र के बीच मतभेद के बाद प्रशासन के संज्ञान में आने के बाद उसने प्रदेश के प्रमुख नेताओं को दिल्ली तलब किया है। राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने निर्देश दिया कि तेलंगाना के पास सत्ता में आने का दूसरा मौका है। क्या नेतागण पार्टी नेताओं के आदेश पर साथ आएंगे और आगे बढ़ेंगे? ऐसे समय में जब सांसद अरविंद और पराला शेखर राव बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। पराला शेखर राव के संतोष ने राजनीतिक हलकों में खौफ पैदा कर दिया। पार्टी सूत्रों का कहना है कि बंडी संजय अरविंद इस पर शिकायत के लिए दिल्ली गए थे।
टीएसपीएससी पेपर लीक मामले में हाल ही में हैदराबाद में टीएसपीएससी कार्यालय का घेराव करने वाले भाजयुमो नेताओं के खिलाफ पुलिस ने मामला दर्ज किया है। उसी के तहत बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष भानु प्रकाश और कई कार्यकर्ताओं पर केस दर्ज किया गया है।
इससे पहले भाजयुमो नेताओं व कार्यकर्ताओं ने पेपर लीक मामले की जांच वर्तमान जज से कराने की मांग को लेकर विरोध प्रदर्शन किया। इस घटना को लेकर आंदोलन कर रहे नेताओं को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। तीन चार पुलिस स्टेशनों का तबादला कर पुलिस द्वारा आज केस दर्ज करने की भारी आलोचना हो रही है। इस पृष्ठभूमि में युवा मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष भानु प्रकाश व युवा मोर्चा के नेताओं के खिलाफ आईपीसी की धारा तीन व चार, एक सौ तैंतीस, चार सौ सत्ताईस, चार सौ अड़तालीस, तीन सौ तिरपन व एक सौ उनचास के तहत मामला दर्ज किया गया है। गिरफ्तारी के बाद भाजयुमो कार्यकर्ताओं को चिकित्सा जांच के लिए गांधी अस्पताल ले जाया गया। पुलिस ने इस मामले में भाजयुमो के नौ नेताओं को गिरफ्तार किया। मेडिकल परीक्षण के बाद पुलिस ने उन्हें रिमांड पर चंचलगुड़ा जेल भेज दिया।
एक बार फिर आईटी की छापेमारी से पूरे प्रदेश में हड़कंप मच गया है। हैदराबाद के साथ ही 40 जगहों पर एक साथ आईटी द्वारा तलाशियां ली जा रही है। बाल विकास फाउंडेशन और क्रिश्चियन सोसाइटी के संगठनों में यह तलाशियां जारी है।
मेदक और वरंगल में कई इलाकों के अलावा हैदराबाद के अलवाल, बोलारम, कीसरा, जीडी मेटला, पटानचेरुवु, तारनाका, कुक्कड़पल्ली समेत आठ अन्य इलाकों में छापेमारी की जा रही है। ऐसा लगता है कुल आईटी अधिकारी बटे हुए हैं। बीस टीमें छापेमारी कर रही है। बताया जा रहा है टैक्स चोरी के पुख्ता सबूतों के साथ इन कंपनियों की तलाशी ली जा रही है।
दो बदमाशों ने एटीएम चोरी करने की कोशिश की, लेकिन नाकाम रहे। फावड़े से एटीएम तोड़ने के दौरान स्थानीय लोगों ने देख लिया और शोर मचा दिया। दोनों लुटेरे वहां से फरार हो गए।
यह घटना हैदराबाद के चैतन्यपुरी पुलिस स्टेशन सीमा की है। यह विक्टोरिया मेमोरियल मेट्रो स्टेशन के पास ग्रीन हिल्स कॉलोनी में आईसीआईसीआई बैंक का एटीएम लगाया गया है। स्थानीय लोगों की सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची और मामला दर्ज कर छानबीन कर रही है। सीसीटीवी कैमरों के आधार पर जांच की गई।
वाटर बोर्ड के एमडी दाना किशोर ने कहा, शहर व ओआरआर क्षेत्र में शुद्ध पानी की सप्लाई में कोई समस्या नहीं है। पीने का पानी जरूरत के अनुपात में उपलब्ध है। प्रधान कार्यालय खैरताबाद में ग्रीष्मकालीन परिचालन राजस्व ऑपरेशन ओ एंड एम के अधिकारियों के साथ समीक्षा बैठक आयोजित की गई।
एमडी दानिश किशोर ने बताया कि जल मंडली से वर्तमान में रोजाना छप्पन दशमलव पाँच करोड़ गैलन पानी की आपूर्ति होती है। अन्य बयालीस मिलियन गैलन पानी की आपूर्ति करने की व्यवस्था की जा रही है। और ये बताया गया है कि ओआरआर के अंदर शहर के लोगों के साथ साथ गांव के लोगों के लिए भी बिना किसी परेशानी के उचित उपाय किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा है कि इस गर्मी में मई के अंत तक अतिरिक्त बयालीस एमजीडी पानी की आपूर्ति करने की व्यवस्था की जा रही है। इस माह बाईस एमजीडी अतिरिक्त पानी की आपूर्ति की जा रही है। इसमें से चौदह एमजीडी पहले से ही उपलब्ध कराया जा रहा है। और ये बताया जा रहा है कि महीने के अंत तक आठ एमजीडी और पानी की आपूर्ति की जाएगी। साथ ही अप्रैल में बारह एमजीडी और मई में आठ एमजीडी पानी देने की योजना तैयार की गई है।
खैरताबाद स्थित वाटर बोर्ड कार्यालय के सामने कर्मचारी संघ ने धरना दिया। उन्होंने वाटर बोर्ड में कार्यरत संविदा एवं मोहल्ले सेवा कर्मियों के लिए जियो नंबर चौदह लागू करने की मांग की है।
चौदह के लागू होने में हो रही देरी के तमाम मजदूरों को भारी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। उन्होंने कहा कि 2016 में दिए गए जेईओ 14 और 2021 में दिए गए जेईओ 60 के माध्यम से वेतन बढ़ाने की मांग को लेकर कई बार संबंधित अधिकारियों के ध्यान में ला चुके हैं। उन्होंने कहा है कि राज्य भर में नगर निगम प्रशासन के तहत कार्यरत संविदा व आउटसोर्सिंग कर्मियों को जियो 14 के माध्यम से मजदूरी मिल गई है, लेकिन यह सिर्फ जल बोर्ड में ही लागू नहीं हो रहा है। उन्होंने मांग की है कि मजदूरों का वेतन तुरंत बढ़ाया जाए।